सब्सक्राइब कीजिए फाइन इंवेश्मेंट चनल को और वैल आइकन को दबाईए लेटेस्ट शेयर मार्केट अपडेट्स पाने के लिए अगर आप नया डिमेंट एकाउंट ओपन करना जाते हैं तो डिस्क्रिप्शन में देऊई लिंक से ओपन कर सकते हैं जहां पर आपको कई सारे अच्छे आफर्स भी मिलेंगे साथ ही साथ आपके आईपियो में एलाटमेंट के चांसे भी बढ़ जाएंगे इस वीडियो में हम फोर्स इंडिया लिम्टेट कंपनी के आईपियो की कम्प्लीट एनलेसिस करेंगे जिसमें हम company के product and services, company के financial, IPO details और मेरा क्या opinion है इस IPO को लेकर इन सब बातों पर चर्चा करेंगे तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और आप हमारे free telegram channel को भी subscribe कर सकते हैं जहां पर मैं आपको trading calls प्रोवाइट करता हूँ आप हमें twitter पर भी follow जरूर करें जहां पर news update आपको सबसे पहले मिल जाती है दोनों का ही link आपको description में मिल जाएगा तो चलिए सबसे पहले इस company के product and services के बारे में समझ जते हैं कि company किस field से related है अब दिखें जो company है 2001 में ये company बनाई गई थी force India is mainly engaged in the business of supply distribution and retailing of various types of wrist watches such as analog, digital, chronograph, designer etc. यानि कि mainly देखा जाए तो ये company supply और distribution से जुड़ीवई company है और दिखें बहुत सारी जो wrist watches आती हैं जिसमें analog, digital, chronograph, designer उसकी ये retailing भी करती है यानि कि overall देखा जाए तो ये company supply and distribution से जुड़ीवई company है अब देखें बात करते हैं competitive strength की तो देखें पहला point है experience over two decades यानि कि अकरीब 20 सालों का इनको experience है pain India presence है next बात करें तो इनके जो promoter है या फिर इनका जो management है काफी जादा experience है next बात करें company के financial की तो देखें financial को तीन भाग में divide किया गया है total assets value, total revenue and profit after tax और देखें जो भी value आपको देखेंगी वो millions में देखेंगी इस बात का आपको धिहान रखना है अब देखें सबसे पहले बात करते है asset value की तो 2019 में की asset value 140 million के आसपास थी वहीं 2020 में ये थोड़ा सा कम होकर 111 million के आसपास होती भी नज़राई लेकिन 2021 में अगर बात करें तो 314 million के आसपास इनका asset value होता हुआ नज़राया वहीं 2021 की अगर बात करें जून महीने तक यानि की मार्च से जून महीने तक 3 महीने होते हैं तो इनकी जो यहां पर asset value करीब 387 million के आसपास होती वहीं नज़रा रही है वहीं अगर बात करें revenue की तो revenue 2019 में इनका 620 million के आसपास था वहीं 2020 में ये थोड़ा सा कम होकर 544 million के आसपास होता हुआ नज़राया लेकिन 2021 की बात करें मार्च महीने की तो 768 million तक यहां पर revenue इनका बढ़ता हुआ नज़राया तो कावी अच्छी ग्रोथ हुई अब दीके 2021 में अगर जून तक बात करें तो यहां पर तीन महीने में यानि मार्च से जून तक अगर बात करें तो इनका revenue 361 million के आसपास हो चुका है यानि कि यह सिर्फ तीन महीने का है अगर इसमें हम चार का गुड़ा करें क्योंकि हम अगले जो तीन तिमाही है ऐसा मान के चलें कि इतना ही growth होगा तो इनका जो revenue है 1000 million से भी उपर निकलता हुआ नज़र आ सकता है वही profit की बात करें तो profit 15.84 million का इनको हुआ था 2019 में वहीं 2020 की बात करें तो 16.07 million का होता हुआ नज़राय था वहीं अगर बात करें 2021 मार्च तक की तो 19.89 million के आसपास इनका profit हुआ था वहीं 2021 जून तक की बात करें तो दिखें अभी तीन ही महीने में इनका जो profit है 15.22 million के आसपास होता हुआ नज़राय है यहने कि कमपनी ठीक ठाक ग्रो करती भी नज़रा रही है ऐसा भी नहीं है कि कमपनी एकदम बैट रही है तो थोड़ा सा ग्रो यहाँ पर जरूर आपको करती भी नज़रायगी financial के दौरा भी आप देखेंगे तो यहाँ पर देगे तीन महीने में इनको अच्छा खासा profit यहाँ पर हुआ है revenue भी तीन महीने के साफ से ठीक है तो overall कहा जाए तो financial ठीक ठाक यहाँ पर लग रहे है वहीं अगर बात करें IPO details की तो देखें यह IPO 13 December याज से ही open हो चुका है apply करने के लिए 17 December तक इसकी last date रहेगी fix price issue है यह 10 रुपे प्रितिक कुटी share इसका face value है और IPO price की बात करें तो 225 रुपे में आपको एक share मिलेगा lot size की बात करें तो 600 shares रहेंगे और minimum आपको 600 shares के लिए ही apply करना है listing की बात करें तो NSE SME में IPO list होने वाला है वही issue size की बात करें तो करीब 29 करोड का ये issue होने वाला है जिसमें से fresh issue 20 करोड के आसपास कर रहेगा वही offer for sale करीब 8.78 करोड के आसपास का होने वाला है यहाँ यहाँ पर यह जादा अच्छी बात है कि देखें यहाँ पर जो यह fresh issue है यह 20 करोड मतलब जादा पैसा यह company के पास ही जाएगा और company के development में ही खर्च होगा वहीं अगर बात करते हैं यहाँ पर object of issue की मतलब यह IPO क्यों लाना चाह रहे है तो दिके company ने बताया कि to meet working capital requirement यानि कि जो working capital है उसकी इनको जरूरत है उसमें पैसा खर्च होगा वहीं general corporate purpose के लिए यहाँ पर पैसा खर्चा होगा और meeting the issue expenses तो यानि कि यहाँ पर इन तीन चीजों के लिए जो fresh issue के जरीए पाईस पाईसा आ रहा है वो यहाँ पर खर्च किया जाएगा lot size की बात करें तो जैसे कि मैं बता चुका हूँ retail category में एक ही lot आप कर सकते है minimum जिसमें 600 shares रहेंगे और 1,35,000 रुपया आपको खर्च करने है maximum lot की बात करें तो एक ही lot कर पाएंगे 600 shares रहेंगे और 1,35 आपको खर्च यहाँ पर करना पड़ेगा सेम चीज़े minimum और maximum सेम ही रहता है retail के लिए अब देखे बात करते हैं इस IPO में apply करना है या नहीं करना है financial की बात करें तो ठीक ठाक हैं और जैसे कि आपको बता होगा कि generally SME IPOs में apply करने की सलाह नहीं देता हूँ क्योंकि देखे इन IPO में apply करने के लिए आपको ज़्यादा amount की जरूरत होती है और देखे अगर कही market इधर से उधर हो गया तो आपको बहुत ज़्यादा loss भी हो सकता है और देखे जो SME के थुरू companies आती हैं वो काफी छोटी होती है और उनके बारे में ज़्यादा information होती नहीं है तो इसलिए मैं यही कहूंगा कि इस IPO में भी आपको avoid करना चाहिए इस IPO के apply नहीं करना चाहिए और देखे बहुत सारी ऐसी companies के IPO अभी market में हैं इनको अगर आप apply करते हैं और अगर आपको एक भी lot मिल जाता है तो आपका पैसा double होता हुआ नजर आएगा तो आप उन पर ध्यान दें ना कि इसमें आपको apply करना चाहिए तो मेरी तरफ से देखे इस IPO में avoid करने की सला रहेगी लेकिन फिर भी अगर आप इसमें कुछ भी करते हैं apply करते हैं avoid करते हैं तो अपने financial expert से आपको जरूर पूछना चाहिए क्योंकि देखे हो सकता है कि इस IPO में अच्छा खासा potential हो और listing के बाद ये और भी जादा उपर जाता हुआ नजरा है तो आप एक बार अपने financial expert से सला ले लें मेरा मानना ये है कि इन IPO में कम से कम छोटे जो निवेशक हैं जिनका capital काफी कम है उनको इस IPO से दूर रहना चाहिए और देखे यहाँ पर क्योंकि दूर रहना ही सही है क्योंकि मेरा एक ही मकसद है कि हमारे निवेशकों का loss नहीं होना चाहिए चाहे profit थोड़ा सा कम हो जाए तो देखे इसी उदेश से हम यहाँ पर आपको बताते हैं और देखे हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही धन्दबाद